तो दा केरला स्टोरी ने जो है न एक बशकल नंगा सच दिखाया है मुसल्मानों का जिस तरह से कश्मीर फाइल ने एक नंगा बशकल सच दिखाया था मुसल्मानों का उसी तरीके से इस मूवी ने भी एक बशकल एक अगली तुथ दिखाया है मुसल्मानों का और मुसल्मान कि निकाह करते हैं और जब चाहते हैं तलाग दे लेते हैं जब चाहते हैं पॉली गेमी कर लेते हैं और जब चाहते हैं हलाला कर लेते हैं कहते हैं कहते हैं कि मेरी मां तहज्जुत की नमाज पढ़ती है और बेटा सेक्स चिपचाट करता है कहते हैं कि मेरी मां जो है वह जाकर किया है पर किया है हम कैसे कहें के जhoo कि अपने उम्र से 15 साल की बड़ी लड़की से शादी किया आप क्यों नहीं करते अरे पलाना लड़की जीन्स पहन के निकली थी अरे बो लड़की का और भी दो बॉइफ्रेंड था अरे बो लड़की देखो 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 बो लड़की जो है ना पलानी की बेटी है मुसल्म मुसल्मान लड़की तो पता है बहुत उचे पोस्ट पर है आपको पता है यह कितने मंत्रियों के साथ सोई है बिना मंत्री के साथ सोई इतनी बड़ी गारी ले लिए तो यह होती है conversation यह होती है gossip मुसल्मान लड़कों की पाड़ा महला गली पूचा एरिया हम तो रोज देख रहे हैं तलाग का केसे हम तो रोज देख रहे हैं कि बेटिया जो है अपने बच्चों को बोधी में ले करके सिसकती हुई रोती भी आ रहे हैं कि फलाना मुसा ने हमको तलाग दे हैं नवे परसंट मुसल्मानों की वजह से हम जैसे बीस परसंट मुसल्मानों को अपनी नजर और अपना सर जुका नहीं पड़ता है पर देखानी चाहिए तुमको कुछ नहीं बोल सकते हो पर हम बोलेंगे यह नया हिंदुस्तान यह डिजिटल हिंदुस्तान है हम बोलेंगे और हमें कोई नहीं रुख सकता है और सिनिमा ये कैसी चीज है जिसको बहुत गुपसूरत तरीके से कड़वा से कड़वा सच सही तरीके से बड़े-बड़े परदों पे दिखाया जा सकता है देखिए हिंदुस्तान में अब हिंदुस्तान ही कैसे सिट्वेशन पर आया है जिसको करन जोहर के डोलने नाचने और छोटे-छोटे कफ़े वारी मुवी नहीं पसंद है करन जोहर वाला प्यार मॉहांबदि Switzerland जहनता को सधुक्त ल्त अब हिंदुस्तान की जनता को हिस्टोरिकल मुवी पसंद है हिंदुस्तान की जनता को लिए अपने अप वर्सेस नंबर बताईए अरे प्रोस्टिट्यूट कहीं की ऐसे बोली है ऐसे बोलेगी तो देख लेंगे तेरे घर घुसके तेरा रेप कर देंगे इसी मूवी की एक क्लीपिंग आय थी जिसमें अदा शर्मा जो है जो एक्ट्रेस है उन्होंने हिजाब पहन करके लोगों से बिनती कर रही थी कि मुसल्मान लड़कियों उपर बहुत तत्याचार हो रहा है मुसल्मान लड़कियों को ये किया जा रहा है वो किया जा रहा है तब ये वाइरल करवाने वाले ये ही मुसल्मान लड़के लोग हैं यही मुसल्मान सोशल एक्टिविस्ट हैं जिन्हों ने वाइरल करवाया था और जब इन्हों ने यह पूरी पिच्चर देखी तब इनके कलेजे में दर्द और हार्ट अटैक स्टार्ट हुआ क्या रही यह तो हमारा सच कर सकते हैं कि जो बच्चा होने वाला है वो मुसल्मान धर्मों को ही मानेगा मुसल्मान रिच्वल्स को ही मानेगा अगर मा हिंदो है और मा का और पुरान कहता है कि बच्चे की पहली दर्दगाह मा की गोध होती है तो क्यों नहीं वो रामायन मानेगा क्यों नहीं औरतों के स यह भी कई चैनल पर उन लोगों ने बताया है कि ऐसा हुआ है उनके साथ तो अब जो पिडिताएं हैं जो विक्टमाइज्ड हुई है क्या वो भी जुट बोल रही है असलाम लेकुम नमस्ते हैं सच्छाइब विवर्स आए में विशनाज वार एक दफा फिर से हमारे चैनल पर नाजिया इलाही खान बहुत ही एनर्जी के साथ दुबारा हाजिर हुए है तेंक यू सो मच नार्या और वेलकम दुमाँ चैनल असलाम लेकुम वालेकुम असलाम अच्छाइज हम लोग किसी भी ऐसी चीज को डिसकस नहीं करने जा रहे हैं जो हमारे सुसाइटी में बहुत आम तरीके से जो है जो है जो हर दिन नजर आती हो या चलती हो या चीज़ पुब्लिक रिव्यूज लिए जाए है अवाम बहुत ही बड़ी तादाद में उसको सैनमा हॉल्स में देखने भी जा रही है ना सिर्फ इंडिया में बल्के पूरी दुनिया में इसको जिकर किया जा जा रहे है अज़ी के बारे में आज़ी आज़ी चीज से बात करेंगे जब उसको भी देखने हम बैठे थे तो बींगा मुसलिम भी मतलब एक अजीब सा एक बदनुमा शकल से नजर आया कि मुसल्मान जो सुनना हमानने वाले होते हैं जो पुरान पर चलने वाले होते हैं जो कुद को कहते हैं कि इसलाम में बहुत पीस और ट्रांपिलिटी की ब और जब मैंने दा केरिला स्टोरी देखी तो उसमें भी एक नंगा बदनुमा बदशकल मुसल्मानों का सच नजर आया जो टेररिजम के नाम पर नाजाने कितनी लड़कियों के जिन्दीकी बरबाद कर चुके हैं नाजाने कितनी लड़कियों के आत्म सम्मान के साथ खेल नाजाने कितनी लड़कियों के इमोशन के साथ खेल चुके हैं यह एक अगली ठूथ है मुसलिम कम्यूनिटी का जो शायद ऐसा आपको लग रहा है कि क्योंकि आप मुसलिम कंट्री में रह रही हैं तो आपको लग रहा है कि हम नहीं आप नहीं देखती हैं पर हम हर रोज नाजिया जी यहां पर मेरी जो आडियंस जिन्होंने नहीं देखी है तो आल्मोर्स अबने होगी जिन्होंने मुवी नहीं देखी है ट्रेलर जरूर देखा होगा तुनको बताती चलों कि यह मुवी बेसिकली कन्वैयन अफ रिलिजन लव जिहाद और इस टाइब की चिज अजिए पिनल विजन का नामे कि यह आर एसस बीज़पी का एजंड़ है मुझे बताएं सियम उफ केरला नहीं बताएं मुझे बताएं इस चीए इस स्टेटमेंट को देखते हैं आप क्या कहींगी कि कि अवहां इस सिटी के सिएम ने जो बात कही है इसमें कितना सच और कि इतिहास को देखी कोई नहीं चेंज कर सकता है अगर ये मुवी एप्चली में फिक्शन होती या इस मुवी से अगर कोई कॉई कॉवर्सी जो मुसल्मानों के विरोध में जा रही होती या इस मुवी में अगर कोई सच्चाई ना रही होती तो कैरला हाई कोट ने इस मुव अपना दिखाया होता, शायद जितने भी special branch है, crime branch है, शायद जो investigation bureaus है, उन्होंने भी अपने interfere और अपने negativity दिखाई होती, या आपके sensor board, जो cinema के जो sensor boards होते हैं, उसमें भी rule and objects होते हैं, उसमें भी काफी चीजों को documentation तरीके से उसको pass कराना पड़ता है, तो शायद sensor board में ही movie रुक जाती, अगर बाके में ये movie जूट पर आधारित होती, या किसी तरीके का एक propaganda के आधारित होती, पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, आज ये movie इस पूरी दुनिया के cinema घरों पर दिखाई जा रही है, और लोग बहुत ही अच्छे से इस movie को देख रहे हैं, और बहुत emotional बाहर निकल रहे हैं, ये तो आज सुबा की भी news है, कि भाई लोगों ने ये ये तो जन्ता का कहना है, जो लोग देख रहे हैं इस movie को, उस movie पर से cinema hall से बाहर निकलने के बाद कह रहे हैं, कि एक ऐसी सच्चाई के बारे में धीरे धीरे पता चल रहा है, जो शायद आम कोई इंडर्फेरेंस करके इस movie कोई स्टे करने की जरूरत महसूस नहीं की, चाहे हाई कोट हो, चाहे सुप्रीम कोट हो, या चाहे जितनी भी law and order के departments हो, या डॉकमेंटेशन तरीफे से, ये movie रोकी नहीं गई, ये movie रोकी नहीं गई, लेखे जिन औरतों के साथ ये हुआ ह है, उसमें से एक निशा पात्मा ने अपना बयान खुद दिया है, जिन औरतों के साथ हुआ है, उनमें से कई औरते खुद सामने आई हैं और उन्होंने कैमरा फेस किया है, और यहां हिंदुसान के और बाहर के भी कई चैनल पर उन लोगों ने बताया है, कि ऐसा हुआ है तो अब जो पिडिताएं हैं, जो विक्टमाइज़ हुई है, क्या वो भी जुट बोल रही है? क्या वो भी जुट जी इसमें न हमें दो तरह के सेनारियों देखने को मिल रहे हैं, एक तो यह बता रहा है कि यह टोटली इफ्रेक्शन बेस्ट जो मैंने पहले बताया, दूसरी यह चीज जो कि इनके डिरेक्टर ने भी मुवी के तदीक किये, कि यह रेल बेस्टोरी है, यह एक्शल में सारी चीज़े हमारी हिस्ट्री में मौझूद हैं, और करेंट सेनारियों में भी देखने को मिलती है, उनके अधार पर हमने यह मुवी तियार की है, और लोगों के सामने एक नक्षा खैंच के रखा है, लेकिन इसके बैक्ग्राउंड में भी अगर हम देख लेकिन कुछ लोगों के यह कहना है कि नहीं, यह मुष्लिंस की रियालिटी को दिखा रहे हैं, तो इन दोनों का अनाल्यसिस इट पाइं के सिगर भाहे हैं? कि मै को जचे पहले को कि कि आपरेशनल स्टेट्मेंट सों Keith को हम पसंद नहीं करते हैं अगर को विपि कितनो भी बडा अधाकार हो या अधाकाराये हो या अधाकाराये हो या जितना भी बड़ा डेरेक्टर हो ऐसी लूब थी हम अप्रिशियेट नहीं करते हैं जो जिसमें एंटिनाशनल स्टेटमेंट दिखाये जाते हैं या जिस एप्टर और एक्टर इस ने एंटिनाशनल स्टेटमेंट से कैमरा के सामने पहले कभी या बाद में दिया होगा लिखिए यहां पर बहुत हेट हुई थी आमिखान की जो पीके थी वो पूरे हिंदुस्तान में नहीं हिंदुस्तान में भी बहुत प्रसंशा की गई भी और लोगों ने उसको बहुत सराहा था और बॉक्स ऑफिस बहुत उसके बाद कश्मीर फाइल आई तब उसमें उसमें बहुत सारी कॉंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स आएं बहुत लोग उस पे कहने लगें कि नहीं मुसल्मानों के सच को आप नहीं दिखा सकते हैं तो यह कहां पर लिखा हुआ है कि अगर मुसल्मान कुछ गलत करे तो तो उसकी सच्चाई हम नहीं दिखा सकते हैं या मुसल्मान अगर बलादकार करे तो हम उसको बलादकारी नहीं बोल सकते हैं यह तो कोई बाउंडेशन नहीं नहीं प्रिडम उप स्पीच प्रिडम उप इस्प्रेशन हमारा सम्विधान का आर्टिकल 14,19,17,21 हमें इस बाज़त देता है कि हम अपनी बातें रख सकते हैं फ्रिडम उप स्पीच के तहत हमारे फंडमेंटल राइट को कोई हैं पर नहीं कर सकता है आप देखिए 32,000 लड़कियों के साथ मुझे लगता है इसे जादा ही होंगी और रही बात के रिसेंटली या हमने अभी आचानक से ऐसी कोई बात रख दी है ऐसा नहीं है निंदुसान में जब आप आईएगा तो आप किसी भी शहर किसी भी स्टेट में किसी भी टाउन में जाईएगा जिस घर में वी दो या तीन बेटे होते हैं मुसल्मान के घर में एक बहु हिंदू होती है एक बहु हिंदू होनी ही होनी है एक बहु क्रिश्चन या नेपाली होनी ही होनी है यह एक्टम मेंडिटरी है यह लिखा हुआ है यह जैसे सुनना है जैसे प्रॉफट मुहमद ने लिखा है कि देखो तुम्हारे पेट से अगर तीन बेटे निकल रहे हैं तो तुम्हारे घर में एक बहु हिंदू आनी ही आनी है या एक बहु नेपाली आनी ही आनी है यह यह हिंदुस्तान में ट्रेंड है अब आप सोचिए शारुक खान ने क्या हिंदू से शादी नहीं की आमिर खान ने क्या हिंदू से शादी नहीं की, उन्होंने तो एक नहीं दो दो तीर मारा था, तो यहाँ पर जितनी भी बॉलिवूट के अदाकार हैं, वो भी हिंदू से शादी किये हैं और बहुत मतलब proudly कहते हैं कि हमने ऐसा किया है, लेकिन साथ ही साथ अगर सूरे अलबक करके वर्सिस 221 में जाया जाए, तो वहाँ पर साफ लिखा हुआ है कि भाई हिंदू से या गयर मजब से शादी करना सक्त ममानियत है, यह हमारा खुरान कहता है, यह तो हमारा खुरान कहता है ना, हमारे खुरान ने कभी भी जना का, बलातकार का, मॉलेस्टेशन का कोई भ बलातकार में अगर देखा जाए, तो इंडिया पोर्थ पोजिशन पर आता है, क्राइम में, अगर इंडिया के क्राइम का लिस्ट निकाला जाए, तो पोर्थ पोजिशन पर रेप है, और 60% प्रिजन, 60% अक्यूज्ड जो जितनी भी, मतलब मान लीजी, एक सो अक्यूज अगर पूरे इंडिया में जेल में है, तो 60 प्रिजन पर रेप की सजा खट रहे हैं, और वो 60 के साथ मुसल्मान क्यूज है? 60% मुसलिम अक्यूज्ड जो रेप की सजा जेल के अंदर खट रहे हैं, तो क्या, क्या ये आकडाएं भी गलत हैं? क्या हर रोज जो हम सुनते हैं कि फलाना मुस्लिम लड़के ने हिंदू लड़की से प्यार महबत कर लिया और फिर उसको छोड़ दिया उससे शादी नहीं की तो देखिए बेटियां तो हर घर के लिए दुर्गौर और काली ही होती है बेटियां तो हर घर के लिए मालक्ष्मी ही होती है बेटियां तो हर घ मुसल्मान मर्दों के दिमाग में ये चीज क्यों अटी बैची है, कि हम हिंदू लड़कियों के जिस्म के साथ खेल सकते हैं, हम हिंदू लड़कियों के साथ शादी करके उसको फोर्स कर सकते हैं, कि जो बच्चा होने वाला है, वो मुसल्मान धर्मों को ही मानेगा, मुसल्म तो दर्जगाह में तो वह मासे हिंदू घर से आई तो हिंदू चीजे इंसीखेगा ना, अब आप एक हिंदू लड़की को एक अलग कास्त, एक अलग रिलेज़न, एक अलग कल्चर की लड़की को लेकर आते हैं, और आप उसके उपर दबाऊ डालते हैं, कि भाई तुमने नमास पढ़ना है तुमने सास की तिमरदारी करनी है तुमने बहुत सारे बच्चे पैदा करनी है और वो बच्चा मुसल्मान हो जाएगा और बच्चा मुसल्मान हो जाएगा लेकिन on the other hand आप पार्शेलेटी मुसल्मान दाढ़ी टोपी वालों का देखिए मुसल्मान लड़के भारी तादाद में हिंदू लड़कियों से नेपाली लड़कियों से शादी करते हैं पर मुसल्मान लड़कियां अगर हिंदू लड़के से या किसी और रिलिजिंज के लड़के से या किसी सिख से किसी इसाई से किसी क्रिशन से किसी यहूदी से अगर करनी की सोच भी लेती है तो उसक Zukड़े जहन्नमी बोड़ दिया जाता है मैं आकर सारा दबाव यह सारी पार्शेलिटी यह सारी एक्स्क्यूजाओं सारे जिसी सारे सुन्न यह सारी आयते हैं यह सारे कुरान की बातें सिर्फ लड़कियों करहिं क्यों तौपए जा तो एक इजद्दार घर के बेटे का भी इजद्दार होना बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट है यह सारे दाड़ी तोपी वाले भूल क्यों जाते हैं तो दा केरेला स्टोरी ने जो है न एमझा बशकन नंका मुसल्मानों का इसे तरहोगे इस तरीठे से इस मूवी ने भी एक बशकने अगली त्रोथ दिखाए चानल का और मुसलमानूं को दर्थ होगा मुझे प्रथ हैं कि डत्र॥ होगा लेकि असके रिलीज हो नहीं नाजिया ये जाना diabलिका से तुझे शका तुझे के सभrau है ये बहुत ज़ाओं बहुत ज्यादाइट वॉलिशन बन सकती है वोझ भाव सारे चीज़ें खराब करसती है, सुसाइटी के अंदर बहुत सारा फसाथ तहला सकती है वोजह से करेंटी समोवी को रिलीस नहां होने जाए, यह जो है इतने सÁre चीज़ें सुनने के बादी शुनने के बादी सब्साइट में अपने के बावजुद इस मुवी को actress है अदा उन्होंने नकाब पहन करकी ये कहा है कि यहाँ पर मुसल्मान लड़कियों का बहुत खत्रा है यहाँ पर मुसल्मान लड़कियों को बहुत परिशान किया जा रहा है उन्होंने ऐसा कुछ वहाँ पर एक डायलोग दिया था जिसको मुसल्मान लड़कों ने चल रहे थे बहुत controversial हिजाब की बात चल रही थी काफी cases भी चल रही थी जो मैंटर सुप्रियम कोर्ट तक चला गया था उसी सिनारियों में इसी movie की क्लिपिंग आय थी जिसमें अदा शर्मा जो है जो है ऐक्टरेस है उन्होंने हिजाब पहन करके लोगों से बिनिती कर रहे थी कि मुसल्मान लड़की उपर बहुत रख्याचार हो रहा है, मुसल्मान लड़की स्टार्ट हुआ कि अरे ये तो हमारा सच पोल दिया जा रहा है ये तो वो बाते बताती जा रही है जो हमने आज तक छुपा कर रखने की कोशिश की गई है ये तो वो बातों को जनता के सामने और पूरे हिंदुस्तान के सामने और पूरी दुनिया के सामने रखा जा रहा है जो हम घर-घर के अंदर कर रहे हैं, जो हम अपने घरों में छुप-छुप करके कर रहे हैं, यह तो उन गली कुछों और उन महलों की बाते निकाल दी जा रही है, जहाँ लड़के अड़ा मार करके दूसरे-दूसरे घर की लड़कियों को बेआबरू और बेज़द अपने पोन के चैक पर करते हैं यह तो वो बाते सामने आ जा रही है इसलिए मुसल्मानों को दर्दी स्टार्ट हुआ है आज देखिए आप हिंदुस्तान में आईएगा आप जितने भी हिंदू एरिया में जाईएगा बहां पर अगर लड़के चाय की दुकान में खड़े होते हैं तो वो एकनॉमिकल ग्राफ के बारे में बात करते हैं वो अपने आगे बढ़ने के बारे में बात करते हैं वो अपने करियर के बारे में बात करते हैं वो अच्छी बुरी चीजों और बुरी चीजों के बारे में बात करते हैं वो अवेरनेस के बारे में बात करते हैं पर आ की बेटी है मुसल्मान है देखो उसका ना दो तीन पहले बॉइफ्रेंट आ उसके साथ इसके सेक्श्वल रिलेशन दे अभी रिष्टा लग गया अभी शादी होने वाली है अरे-अरे-अरे-अरे यह लड़की तो पता है बहुत उचे पोस्ट पर है आपको पता है यह कितन हैं मुसल्मान लड़के सोशल मीडिया पर आप देखिएगा जितनी भी गालियां देते हैं मुसल्मान लड़के देते हैं जितनी भी वहयाद से वहयाद गालियां देते हैं वह मुसल्मान लड़के देते हैं कल मैंने एक चैनल पर इसी दा कैरला स्टोरी के बारे में कहा है and I have proof कि मुझे तीन मुसल्मान लड़कों ने पूरा रंग दिया है कि मेरा बेटा ना जायज है मैंने दस मर्दों के साथ सो करके अपने बेटे को पैदा किया है यह मुसल्मान लड़के कह रहे हैं आरे फिसलाम, महम्मद मोहीन, तो महम्मद ये, तो महम्मद वो ये मुसल्मान लड़के कर रहे हैं वो, वो, वो argument में जा रहे हैं वो confrontation में नहीं जा रहे हैं वो जानने के कोशिश नहीं कर रहे हैं कि क्या ये बात सही है Aspirical वह सही बोल रही रही है या वो गलत बोल रही है उनके जुबान पर गालिया है कि हमने इसे सरफ गाली देनी है तो क्या Quranet-7 की अजासत देता है वाई आप कितने विद्विस चोह आप ना करिये गा आप कितने आकड़ा को ना करिये मैं भी पिछे नहीं हटूँगी मैविश आप पाकिस्तान में बैटी हो और आपका आपकी न्यूस जितनी बार भी दिखाई गई है मेरे मेरे पेस्बुक पेश पर आप उसके कमेंट्स पढ़िए मुझे और आपको गालियां देने वाला सबसे ज़्यादा मुसल्मान है यह स चीज मुसल्मान कैसे बोलेगा अरे प्रोस्टिट्यूट कहीं की ऐसे बोली है ऐसे बोलेगी तो देख लेंगे तेरे घर घुश के तेरा रेप कर देंगे डेस इस दा एक्जाक्ट लैंगवेज ओ फूसलेम इन इंडिया अगर त्रोस्ट दिखाया जा रहा है तो इसमें कोई गलत बात नहीं है यहां सच में हिंदू लड़कियों को प्यार मुहबत के जाल में लड़के फुसाते हैं यहां सच में प्यार मुहबत और शादी का बहाना देकर के उनको जूटा दिलासा देकर के पुरा करने के लिए यह अनुमति है यहां हिंदुस्तान के हर मुसल्मान के गली कुछा में आप मेरे साथ चलिए मैं आपको दिखाऊओंगी कि मुसल्मान लड़कों की gossip क्या होती है, मुसल्मान मरदों की gossip क्या होती है, यहां 50-50 साल का बुड़ा आदमी, 14-15 साल की लड़कियों को गलत नजलों से देखता है, यहां आप juvenile rape case के इसके कटगरे को जा कर के देखिएगा, बुड़ा-बुड़ा, पचाट साल का साज़ साल का गुड़ा गुड़ा क्या नामसे क्या नाम कि दो मैं चानती हो कि मुसल्मानों का यह बद शकल बद शकल सच है पर सच तो सच होता है ना इससे तो हम डिनाई नहीं कर सकतें ना प्यार मह worked कि ओंपुरे और मुनिफाल से जित Was a आती हैं जितनी लड़किया वारे जी आती है सारे लड्कियों को यह इस करते हैं. नके कुल. महबब के जाल में फसाया गया है और उनको argument में उतारा गया है एक दाक्षी रिजिया अपटर के धर्शाया गया है और उनसे टररियुरिज़र्सम पुरी को कि गई ईना है इस नुदो इसमें रियालिटी नहीं है लेकिन दूसरी जाने मुवी की ही डिरेक्टर केहे हैं कि रेल बेस्टोरी है रेल को तो रेल ही कहेंगे ना हमारे हिंदुस्तान के बेस्ट बिंगॉल में नासरकाम खादिर खान ने एक वारेनर लड़की का रेप किया ता दो मुसल्मान भाइयों तो ने मिल कर के अपने दोसतillon के साथ मुविंग कर में ये तो रेल है ये तो हम डेला इसको बीज़िप के परपोगंदा बताय जा रहा ह। उसकि अवफर क्या पोजिशं तो जो बोलेंगे ना मुसलetrical को सेफ करेंगे तो ही ना मुसल्मान का 28 परसेंट वोट मिलेगा ठी मि मुसल्मान हू patent scientist भालात कारी था है और है वह कलम शरीक है इसका मतलब ये अब हट गया इस पूरे हिंडोस्तान में बलात कारी 60% अगे में ऐसे हैं तो फैक्त है नाजिय जिए जिए लिए पहले जिए हैं लोग ज्यार प्हलती जा रही है पहले छंद अपको बहुत तेजी से पहले हैं इसको कैसे रूक जा सकता र क्या मुच ऐसे लिए इस पर तु उतरपरदेश में योगी जी सवकार ने एक बहुत टो वहां पर उस act में यह बताया गया है कि अगर माल लिजी लड़की हुंदू है और अगर दोनों को शादी करनी है तो वो भाग करके कहीं पर भी शादी नहीं कर सकते हैं। उन्हें अपने माबाप को बुलाना पड़ेगा, पहले थाना नियरेस पुलिस स्टेशन को बताना पड़ेगा वो पुलिस स्टेशन आ करके माबाप के दोनों तरफ के माबाप का स्टेटमेंट लेगा और तब पिर शादी हो सकती है अगर माबाप की रजमंदी है तो ठीक है तो ये एक बहुत ही कुपसूरत खानून बना तो इस खानून से काफी चीजे शांती में आई उतर है वो मानने को तयार नहीं है अब आप मुझे बात बताईए कि आपकी शादी अगर हिंदू मर्द से कर दी जाए तो क्या आप सफोकेटेड नहीं हो येगा प्यार महबत में आ जाईएगा आने के बाद आप शादी कर लीजीगा और फिर वो मर्द कहेगा कि जो बच्चा ह हुआ है वो मंदिल जाएगा वो पाट पूज़ा करेगा आप प्रॉब्लम होगा आपको तो फिर आपको कहेगा कि आपको बुखा पहनना पढ़ेगा फिर आपको कहेगा एकोंगा की बच्चेत पैदा करने पड़ेंगे तो लडिक्त प्रॉब्लम होता है ना बहुत प्रॉब्लम होता है ना तो जो अगर अगर जैसे मुसल्मान मर्दों में एक बहुत फैसिनेटिंग चीज है कि वो बहुत प्राउड फील करते हैं कि हम मुसल्मान हैं हम मुसल्मान हैं लेकिन पुरान कहता है कि अल्लह ने अश्रफल मखलुका जो बनाए हैं और उन तमाम अश्रफुल मख्लुकात पर एक एक जिम्मेदारियां दी हैं जो आप सुसाइटी के पक्ष में करिएगा जो आप सुसाइटी के रिफॉर्म होने के लिए करिएगा जो आप अपने अपनी खौम के बहतरी के लिए करिएगा ये तो ये तो चीजी आधा हैं कान्म गजी हैं क्यों नहीं नहीं मान रहे हैं क्यों कि अगर सारे दाळी टोपी वाले कुरान को और wrench मानते हैं और सारे मुसल्मान जवान जो लड़के लड़के या middle age के जो मर्द हैं ये कुरान को follow करते हैं तो फिर ये बलातकारियों के against में अगर कोई मुसल्मान बलातकारी होता है तो उसके against में कोई Mitchell मिटिंग क्यों नहीं करते हैं ऐसी controversial statement उनके against में क्यों नहीं देते हैं आपने कभी सुना है कि विक्टिम के पक्ष में 50 मुसल्मान मर्द एक साथ बाहर जमीन पर निकल आया और कहा कि हम उस वक तक धरना पर बैठे रहेंगे जब तक इस बलातकारी कुफासी की सजाना हो जाए आपने कभी भी सुना नहीं सुना नहीं सुना होगा Google में ढूंते ढूंते बुड़ी हो जाईएगा पर नहीं देखा है। muslim मर्द अगर बशादी करें सारे पाड़ी टोपी मोगी मुल्लाओं की जबान में फताला लगा रहेगा। लेकिन Muslim लची को हिंदु से शादी करनी है। यह सारे पाड़ी टोपी वाले इस तरहां से उसको को नोचेंगे इस तरह से उसको खतोटांगे उस लड़की को कि वो लड़की आत्महत्या करने के सिट्वेशन पर आ जाएगी देखे हिंदुस्तान में यह एक पूफिया राज है मुस्लिम पॉपुलेशन को बढ़ाने का जो टेररिजम माइंड के मौलवी मुल्ला है जो आत इस दा अगली टृथ आदरवाइस आपके मुसल्मान खौम में लड़कियां क्या बश्शकल पैदा होती है लड़कियां क्या पड़ी लिखी पैदा नहीं होती है हमारे मुसल्मान खौम की लड़कियां क्या अट्राक्टिव नहीं होती है हमारे मुसल्मान खौम की लड़ हमारे Prophet Muhammad ने यतीम से शादी किया, हमारे Prophet Muhammad ने अपने उम्र से 15 साल की बड़ी लड़की से शादी किया, आप क्यों नहीं करते हैं, आप Prophet Muhammad सुनना follower है ना, तो आप विद्वा से शादी क्यों नहीं करते हैं, आप यतीम से शादी क्यों नहीं करते हैं, आप गरिब से शादी क् लाव्मन कथि अप पाकिस्तान कंट्री से हैं आपने के एक्सेप्ट कर लिया ला यह कर लिया ना कि मुसल्मान प्रॉफिट मुहम्मद की सुनना को नहीं मानते हैं यह जो सिर्फ है यह सिर्फ अरिटर साटिपिकेट है कि भाया हम रेप करें, हम किसी लड़की को नंगा करें, हम किसी लड़की को बेयाबरू करें, हम किसी लड़की के साथ को धोका दें, हम किसी लड़की को sexually use करें, पर तुम हमको कुछ मत बोलो, क्योंकि मेरे को अल्ला ने एक बहुत बड़ा certificate दिया है, मुसल्मान होने का, इस इसको बहुत शूरत तरीके से कड़ा से कड़ा सच सही तरीके से बड़े-बड़े पर्दों पे दिखाया जा सकता है देखिए हिंदुस्तान में घंदुस्तान ही कैसे सिट्वेशन पर आया है जिसको करन जोहर के डोलने नाचने और चोटे-चोटे कप्डे वारी मूवी नह जनता को मामूली साधारन लोगों के साथ जो हो रहा है ऐसी मुवी पसंद है वो ऐसी मुवी को की प्रसंशा करते हैं उसको देखना पसंद करते हैं वर्साचे और डॉल्चे गवाना के कपड़े में जो अधाकारा है हिंदुस्तान की निकलती है वो गरीब आदमी की हैसियत आपने पतान मूवी की बात कही थी पतान मूवी में शारुकां दो हातों से पूरा प्लें को पकड़ लिया था इस पॉसिबल नहीं है हम नहीं मानेंगी और हम देखेंगे भी नहीं हैसी मूवी जो गली कुचा में जो लखंगा लुच्च्छ चिटिंग बास चोर मुसलमा लोग रहता है वो बहुत खुशी-खुशी देखता है कि अरे डिपिका ने चोटे कपड़े पहने आरे डिपिका ने क्लेविश दिखाया अरे फलाना हिरोईन ने अपना पूरा पीठ दिखा दिया तो वो इस लोग में ऐसी मुवीज को देखना पसंद करते हैं लेकिन पारे सामने नहीं आया था ऐसा है और इसका बहुत बड़ा सबूत यह के पठान मुवी इतने बड़े प्लाटफॉम पर आई और उसके बाद फ्लॉप हो गई मगर यह मुवी एक ऐसे प्लाटफॉम पर रिलीज हुए जिसके 70-70 फॉल्वर्स थे मगर विदन आर्स एंड इसके मिलियन में फॉल्वर्स चले गए और मिलियन के अंदर व्यूज आ गए उसके उफर तो तो यह चीज़ प्रूफ करती है कि सच में आपने जो बात के हिंदुस्तानी जनता आप क्या देखना चाहता है यह तो इतिहाद गवा है कि सच कड़वा होता है यह तो जब इसलाम की तब्लीग किया करते थे जब इसलाम के बारे में लोगों को बताया करते थे तो लोग उन पर इटा पत्थर मारा करते थे लोग उन पर कच्रा फेका करते थे उन्हें गंदी-गंदी बाते कहा करते थे पर प्रॉफट मुहम्मद ने बैक पूट नहीं लिया तो आज अगर हिंदुस्तान में मुसल्मानों को उनकी सही उकात और सही सही तर्वियत दिखाई जा रही है तो बुरा तो उनको लगए कहते हैं कि हम सुनना फॉलोवर हैं कहते हैं कि हम कुरान फॉलोवर हैं कहते हैं कि हमारी माँ पांच वक्त नमाजी है और ऐसी पांच वक रोमें पाए जाते हैं विभिन परकार की लड़कियों के साथ गर고 द्हरμ की लड़कियों के साथ चैसे हैं के मेरी मां तहजद की नमाज पढ़ती है और बेटा सेक्स चिपचेट करता है कहते हैं के मेरी मां जो है वो बहुत पाकीजा है आपकी मा की इज़त और दूसरे की बेटियों की इज़त नहीं है वहरे वह उपर च्छते पर मा नमास पढ़ रही है और नीचे बेटा खड़ा हो करके दूसरे गली महले के लड़कों के साथ दूसरी दूसरी बेटियों की इज़त उतार रहा है इज़त तार-तार कर रहा है अगली मुहले में अपने अपना इंटर्टेन्मेंट के लिए देस इसलाम यह मुसल्मान का अशली चहरा कौन सी तर्वियत है यह? कौन सा सुनना है यह? कौन सा कुरान है यह? हमने तो नहीं पढ़ा हमने तो वो कुरान पढ़ा है जो रमजान में नाजल हुआ था हमने तो वो तीस पारे पढ़े हैं जिस तीस पारे में हमेशा अच्छी और खूपसूरत बाते बताई गई है हमने तो वो तीस पारा पड़ा है, जिसमें बहुत सारी ऐसी चीजे बताई गई है, जो शायद इंसान अगर कर ले तो वो इस इस दुनिया का सबसे खूपसूरत और सबसे हसीन इंसान हो जाएगा. अगर बाकर में मुसल्मान सुन्न और इसलाम और खुरान को मानते हैं, तो मुझे लगता है कि इस पूरे दुनिया में एक भी मुसल्मान बलादकारी नहीं होना चाहिए था. अब हम कहते हैं सीना चोड़ा करके कि नहीं यह गलत दिखाया गया है. आप एक दिखाईए कि किसी मुसल्मान ने बलादकार किया है. आप एक दिखाईए कि किसी मुसल्मान ने अपनी बीवी को तलाख दिया है. आप एक ऐसा मुसल्मान दिखाईए जो घर में बीवी होते हम तो रोज देख रहे हैं के बेटियां जो है आपने बच्छों को बोदी में ले करके सिसक्ती हुई रोटी हुई आ रही है आप लड़कियों को बेयाबरो करने से पीछे नहीं हटते हैं, आप नाम रखते हैं अकबर, और आप करते हैं बलातकार, आप जैसे 90% मुसल्मानों की वज़ा से हम जैसे 20% मुसल्मानों को अपनी नजर और अपना सर जुकाना पड़ता है, कहना पड़ता है कि हाँ ऐसी मुवीज को बहुत ज़्यादा वाइरल करना चाहिए, कहना चाहिए कि ऐसी मूवी एक नहीं और बनाईए, मैं सब जब्जब देंगी कि ऐसी मूवीज बनाई जाए, हमारे पास तो जुबान नहीं है, मुसल्मान मर्दों के पक्ष में कुछ बात करने के लिए, अगर होता तो इतनी तलाग शुदा औरते नहीं होती, दर-दर भटकती नहीं होती और कोट के दर्वाजे नहीं खट-कटा आ रही होती, बच्छों को गोल्ग में लेकर करके सुबह 10 बजे से शाम के 4 बजे तक कोट के चौकट पर नहीं बैची होती, कि मेरे हस्बन ने हमको तलाग द यह मुसल्मान मर्दों का रेल सच्चाई, नंगा सच्चाई, बच्छकल सच्चाई पर यही है सच्चाई, जब चाहते हैं शादी भीका करते हैं और जब चाहते हैं तलाग दे लेते हैं, जब चाहते हैं पॉलिगेमिक कर लेते हैं और जब चाहते हैं हलाला कर लेते हैं, क जितनी कांट्रोवर्सी आपने को मिल रही हैं जितनी जाद हमें डिप्लोम अशी निजर आ ए लोगों के बहवियर में शेयरी में अश्वरी में पीछ यही तमाम रीजन्स हैं वेरी वेल एक्स्प्लेंड नाजिया जी ओपली मेरी ओर्डियन्स को सुन के जो डौट्स भी थे उस मुवी को लेकर वो तुमाम क्लेयर हो गए उन तुमाम के जवाब उनको मिल गए होंगे पर अगर को बात रह गई हो तो फुर्दे वीडियो में उसको जरूर करते हैं थे जवाब भी आजिया जी और अजिया जी तरह ताम को लेकर जो चीज़े नहीं थी को लेकर दो जो नहीं थी तुमाम इन बातों के बात रह एंगे मुझे देख रहे हैं तो प्लीज इस वीडियो को जितना हो सकता है शेयर करें ताके तमाम लोगों को पता चले कि वो लोग जो उस मुवी को देखने के बाद अपना माइंडशेट बनाए हुए बेसिक रीजन के बनाने की और बेसिक उसके अंदर जो आपनों के दिमाहों में मैं यही कहना चाहूंगी कि जब जागो तब सवेरा है और मैं उमीद करूंगी कि हमारे हिंदुस्तान नहीं इस पूरी दुनिया के मुसल्मानों को अल्ला सब्र दे अल्ला अकल दे और ओरतों के जो इज़त कुरान ने बताई है ओरतों को जो रुटबा और दर्जा कुरा कुरान से सीखें काश हम उमीद कर सकते हैं और उमीद पर दुनिया काइं में आने वाले टाइम में वी कन जिस प्रे एंड होप के यह चीजें इस तरह से ही हो जिस तरह हम एक्सपेट कर रहे हैं जिस तरह हम चाहते हैं जिस तरह हमारे कुरान ने कहा या जिस तरह हमारे अजी नहोंगस